क्या बॉलिवुड में नहीं बची है कोई शर्म लिहाज? कैमरे के सामने ही जम कर बरसते हैं चुम्मे खुलम खुला मीडिया के सामने करते हैं ऐसी हरकत पहले यह सब फिल्मों में ही देखा जाता था लेकिन अब हो रहा है सब के सामने तोस्तों बॉलिवुट को गंदा बजार कहे या फिर अश्नीलता का खुलम खुला प्रदर्शन हर टाग इन पर बिलकुल फिट बैठता है आज तक बस बॉलिवुट की फिल्मों को ही अश्लील बोला जाता रहा है लेकिन ये स्टास टीवी की दुनिया से बाहर आकर भी गंद फैलाने लगे हैं लगता है इन स्टास को रील और रियल लाइफ के बीच डिफरेंस अब समझ ही नहीं आ रहा अब तक जनता ये एक्सपेक करती आ रही थी कि फिल्मों में जो सीन होते हैं वो तो डिरेक्टर्स की दरफ से डिसाइड होते थे और इसमें ये स्टास कुछ नहीं कर सकते लेकिन मीडिया के सामने ऐसी हरकत करने के बाद इसे अब क्या समझा जाए क्या इसके लिए भी इन्हें डिरेक्टर्स ने कहा है बॉलिवुद स्टास अब बंद कमरे में नहीं बलकि सब के सामने ही इश्क लड़ाने लगे हैं यहां हाल ऐसा है कि बीवी के साथ प्यार घर में हो या ना हो लेकिन कैमरे के सामने खूब प्यार उभरता है ऐसी अशलीलता देखने के बाद ये बात तो साफ साबित हो जाती है कि इन्स्टास के लिए ऐसी चीजे करना तो आम बात हो गई है कई बार ये अक्टर्स अपनी इन हरकतों के लिए ट्रोल भी होते हैं लेकिन फिर भी ये बाज नहीं आते जैसे आप ये वीडियो में ही देख लीजे वरुन और आलिया ने जो ये हरकत की है क्या इसके लिए इन्हें किसी और ने कहा वरुन को तो बॉलिवर आक्टरस के साथ ऐसी हरकत करते हुए कई बार देखा गया है जैसे आप वरुन की ये वीडियो देख लीजे आक्टर की ऐसी हरकत करने पर कियारा ने भी उनका हाथ जटक कर दूर कर दिया वही सिधार्त को भी पारिनिती के साथ ऐसी हरकत करने पर काफी ट्रोल होना पड़ा था अचानक इस तरह से उठाने के वज़े से आक्टरस भी काफी अंकमफरटबल हो गई थी जो साफ देखा जा सकता है इसी तरह सिधात ने रकुल प्रीट के साथ भी किया था डांस करते करते सिधात ने बिना सोचे समझे उन्हें उपर की तरफ उठा दिया वो ये भूल गए कि आक्टरस की ड्रेस काफी छोटी है इस वज़े से रकुल प्रीट नीचे उतरते ही अपनी ड्रेस ठीक करने लगी थी वेल ऐसे ही कई स्टार्स है जिन्होंने अक्टरस की मनजूरी के बिनाही उन्हें गलत जगच हुआ और गोध में उठा भी लिया जैसे आप फुक्रे फेम वरुन शर्मा को ही देख लीजे वरुन अचानत कैमरे के सामने आकर अक्टरस कने का मान को गोध में उठा लेते हैं इससे अक्टरस काफी अनकमफोटिबल हो जाती है लेकिन दोस्तों बॉलिवुड के सभी स्टार्स इनकी तरह नहीं है इस मामले में सुशान सिंग राजपूत काफी केरिंग इनसान थे उन्होंने कभी किसी अक्टरस के साथ ऐसी हरकत नहीं की इन फाक्ट वो अपनी फिल्म की हिरोईन्स की मदद करते हुए भी नज़राते थे अपने होट लुक के लिए कई बार छोटी ड्रेस पहन कर सड़कों पर निकल पड़ती है पर इनकी इन्ही अजीब ड्रेस की वज़े से इनने कई बार उपस मोमेंट का शिकार होना पड़ता है चैसे आप अनुश्का की इस ड्रेस को ही देख लीजे पूरे इवेंट में अनुश्का अपनी ड्रेस को ही सम्हालती हुई नज़रा रही थी लेकिन तेज हवा की वज़े से उनकी ड्रेस हवा में उड़ती जा रही थी आखिर ये मैडम ऐसी ड्रेस पहन कर बाहर निकली ही क्यों इसी तरह परिनीती चोपरा भी अपती फिल्म की प्रमोशन के लिए पहुची थी मैडम ऐसी ड्रेस पहन कर इस इवेंट में गई थी कि ड्रेस से हाथ हटा ही नहीं पाई ऐसा इसलिए क्योंकि इनकी ड्रेस बस हवा में उड़ी जा रही थी और आक्ट्रेस उसे उड़ने से रोक रही थी वेल बॉलिवुड वालों के साथ ये सब होना आम बात है क्योंकि इनके साथ ये एक बार नहीं बलकि कई बार होता है फिर भी ये अक्ट्रेस बास नहीं आती अब जैसी हरकत मा बाप करेंगे वही तो बच्चे भी सीखेंगे ऐसे ही अब स्टार किट्स भी उट पटांग कपड़े पहन कर घर से बाहर निकल जाते हैं जिसकी वज़े से उन्हें कई बार ट्रोल होना पड़ता है इन्ही हरकतों की वज़े से अब बॉलिवुड का आने वाला कल कुछ खास बनता दिखाई नहीं दे रहा ये तो सभी जानते ही है कि बॉलिवुड में सबसे पहले मौका स्टार किट्स को ही दिया जाता है आउटसाइडर्स तो फिल्में मिलने के बाद भी स्ट्रगल ही करते रहते हैं अभी तक जितने भी नेपोकेट स्टार बने हैं उन सबका हाल खराब ही है क्योंकि ना तो इन्हें आक्टिंग आती है और ना ही इनमें कोई संसकार है जैसे आप अनन्या पांडे, जानवी कपूर, शद्दा कपूर और आलिया भट को ही देख लीजे इनकी आक्टिंग स्केल्स कितनी है ये तो आप जानते ही है एक हद तक आलिया भट और शद्दा कपूर है जिने थोड़ी बहुत आक्टिंग तो आती ही है लेकिन जानवी कपूर और अनन्या पांडे को तो लोग एक्टिंग के मामले में बिलकुल जीरो ही बुलाते है अगर आज के नेपोकेट्स ऐसे हैं तो आप सोची सकते हैं कि आने वाले टाइम बॉलिवुड का कितना ज्यादा टफ रहने वाला है आखिर कब तक सलमान, शारुक, करीना, काट्रीना फिल्में बनाएंगी सुहाना और नीसा देखवन जैसे स्टार के जगर आने वाले टाइम में फिल्में बना लेंगे तो बॉलिवुड का फ्यूचर आप सोची लीजे क्या होगा वेल दोस्तों क्या आपको लगता है कि बॉलिवुड की ये सब हरकते आज की जनरेशन को खराब करने का काम कर रही है हमें कॉमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताए साथ ही ऐसी इंट्रेस्टिंग विडियोस देखने के लिए हमारे पेच को फॉलू जरूर करें